Ayodhya में भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर तैयारियां अब लगभग अंतिम चरण में पहुंच चुकी हैं। मिली जानकारी के अनुसार माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी प्राण प्रतिष्ठा समारोह के मुख्य यजमान होंगे। ऐसा कहा जा रहा है कि प्राण प्रतिष्ठा के दौरान गर्भगृह में केवल पांच लोग ही उपस्थित रहेंगे। प्रभु श्री राम के स्वागत में कराएं अखंड रामायण का पाठ। प्राण प्रतिष्ठा से पहले प्रधानमंत्री द्वारा किए जाएंगे ये कार्य। प्रधानमंत्री मोदी रामलला की मूर्ति को विराजमान कराएंगे, फिर भगवान के आंख की पट्टी खोलकर उन्हें आईना दिखाएंगे। इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ही भगवान को सोने के सिक्के से काजल लगाएंगे। रामलला की मूर्ति विराजमान होने के बाद प्रधानमंत्री मोदी ही रामलला की महाआरती संपन्न करेंगे। मुख्य यजमान मोदी जी के साथ ही इस महाआरती में संघ प्रमुख मोहन भागवत, उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और रामलला के प्रमुख अर्चक आचार्य सत्येंद्र दास सम्मिलित होंगे, यानी इस महाआरती में केवल पांच लोग ही सम्मिलित होंगे। आपको बता दें कि प्राण प्रतिष्ठा का धार्मिक अनुष्ठान 15 जनवरी के बाद से ही प्रारंभ हो जाएगा और 17 जनवरी को रामलला की प्रतिमा को नगर भ्रमण कराते हुए मंदिर परिसर में लाया जाएगा, जिसके बाद प्राण प्रतिष्ठा का धार्मिक अनुष्ठान शुरू किया जाएगा। 22 जनवरी को Ayodhya में रामलला के अभिनंदन में प्रज्वलित करें अखंड ज्योति। धार्मिक अनुष्ठान पूरा कराने के लिए तीन धार्मिक टोलियां का गठन किया गया है, जिसका प्रमुख Ram mandir ट्रस्ट के कोषाध्यक्ष गोविंद देवगिरी को बनाया गया है। उनके मार्गदर्शन में एक टीम धार्मिक अनुष्ठान संपन्न कराएगी। धार्मिक अनुष्ठान संपन्न करने वाली दूसरी टीम का नेतृत्व कांची काम कोटि के पीठाधीश्वर सरस्वती शंकराचार्य विजयेंद्र सरस्वती जी करेंगे और तीसरी टीम काशी से 21 विद्वानों की होगी, जो Ram mandir के धार्मिक अनुष्ठान कार्य को पूरा करेंगे। प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर बारह बजकर पैंतालीस मिनट के बीच होगा। प्राण प्रतिष्ठा के दौरान मंदिर का कपट बंद रहेगा। इसके बाद भगवान की आंख पर बंधी पट्टी खोली जाएगी। ये पट्टी प्राण प्रतिष्ठा समारोह के मुख्य यजमान प्रधानमंत्री मोदी खोलेंगे। फिर भगवान को आईना दिखाया जाएगा, जिसके बाद रामलला की प्राण प्रतिष्ठा संपन्न होगी। प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम संपन्न होने के बाद आरती व पूजन पाठ संपन्न किया जाएगा। पूजा आरती आदि धार्मिक अनुष्ठान संपन्न होने के बाद भोग लगेगा और भक्तों में प्रसाद का वितरण किया जाएगा। तो ये थी रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के समय के अनुष्ठानों और गर्भगृह में उपस्थित रहने वाले लोगों से जुड़ी जानकारी।